साथियों नमस्कार, satna star news में आपका स्वागत है। मैं हूं कैलाश प्यासी। ले देकर भाजपा प्रत्याशी के लिए एक उपलब्धि थी सतना का मेडिकल कॉलेज, लेकिन वो भी अब बंगाली दवाखाना से ज्यादा कुछ भी नहीं रह गया। करोड़ों रुपए की लागत से बने भवन को बड़े ही उत्साह के साथ विधानसभा चुनाव के पहले आनन फानन में आनन फानन में भारत के गृह मंत्री अमित शाह के हाथों लोकार्पित कराया गया। यह सब चीजें इतनी जल्दी की गई जैसे मानो सतना मेडिकल कॉलेज मरीजों के लिए बाहें फैलाकर उन्हें सुविधाएं देने के लिए इंतजार कर रहा है, लेकिन परिणाम ठीक उससे उलट हुए। अब वर्तमान में सतना मेडिकल कॉलेज अपनी अव्यवस्थाओं के लिए चर्चा में रहता है। हालिया खबर के मुताबिक अब उससे कैंसर के इलाज के लिए भी स्पेशलिटी छीनी जा चुकी है। ऐसे में बड़ा सवाल यह उठता है कि वहां पर नियुक्त होने वाला स्टाफ, छात्र व मरीजों का क्या होगा, यह कुछ भी अभी निश्चित नहीं दिखाई दे रहा है। लोकार्पण के समय सतना के महापौर योगेश ताम्रकार ने एक करोड़ रुपए की कीमत की भूमि का दान देना स्वीकार किया था। भरे सभा से यह घोषणा की गई थी और उसके एवज में काफी वाहवाही भी उन्हें मिली। लोग उनकी चौतरफा तारीफ करते हुए नजर आ रहे थे। लेकिन वर्तमान में जिस तरीके से मेडिकल कॉलेज के हाल हैं, उससे ये साफ जाहिर होता है कि आगामी कई वर्षों में भी वह जनता को सुविधाएं देने के लिए अपनी उपयोगिता साबित नहीं कर पाएगा। मेडिकल कॉलेज के बदहाल हाल जनता से ये चीख चीख कर सवाल पूछ रहे हैं कि आखिर मेरे भविष्य में क्या लिखा है? क्या राजनेता इसी तरीके से शासकीय संपत्ति का दुरुपयोग करते रहेंगे? क्या भवन अपनी सुविधाएं देने से पहले ही जर्जर हो जाएगा? हालांकि निर्माण के समय में भी कई एजेंसियों पर भ्रष्टाचार के आरोप लगे थे। अब सतना का मेडिकल कॉलेज किसी बंगाली दवाखाने से कम नहीं बचा है। सतना मेडिकल कॉलेज के बारे में आप क्या राय रखते हैं? अपनी राय हमसे कमेंट के माध्यम से जरूर शेयर करें।